सबसे पहले अगर हम यहाँ पर बात करते हैं सिलेबस को, तो देखिए सिलेबस में काफ़ी कुछ चेंज हुआ है। दो पार्ट में सिलेबस को बांट दिया गया है और आप लोगों का जो मेरिट है, जो फाइनल सिलेक्शन होगा वो पार्ट टू के आधार पर होगा, जो कि आप लोगों का जीएस और इंग्लिश, बाकी जो आप लोगों का मैथ्स और रीजनिंग रहा है उसमें आप लोगों को सिर्फ क्वालिफाइंग कर दिया गया है। देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर रहे हैं मैथ्स के लिए कौन सी बुक आप लोगों को लेना है। तो मैथ्स के लिए एक बुक है नवीन अंकगणित करके, यहाँ पर आप देख पा रहे होगे ये बुक है और ये जो है आप लोगों के डॉक्टर आर एस अग्रवाल द्वारा लिखित ये जो है बुक रहने वाली है, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे इस बुक में आप लोगों को जो है आप लोगों के SSC MTS के एग्ज़ाम का पैटर्न है उस आधार पर यहाँ पर क्वेश्चंस आपको सॉल्यूशन भी दिए हुए हैं, ठीक है। यहाँ पर टॉपिक वाइज जो डिटेल्स है है ना, वो भी यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगी। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि न्यूमेरिकल जो आप लोगों का एंड मैथमेटिकल एबिलिटी है, इससे आप लोगों को 20 क्वेश्चन आने वाले हैं जो कि 60 नंबर के हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए अगर मैथ्स की बात करें तो ये बुक बेस्ट रहने वाली है। अब बात करते हैं दूसरी बुक की जो आप लोगों की रहने वाली है रीजनिंग की। रीजनिंग में भी आप लोगों को जो है यहाँ पर 20 क्वेश्चन आने वाले हैं और इसके लिए भी 60 नंबर यहाँ पर रहने वाले हैं, यानी एक क्वेश्चन आप लोगों को 3 नंबर का रहेगा। इसके लिए आप लोगों को दोनों जो सेशन वन है इसमें दोनों पार्ट के लिए आप लोगों को 45 नंबर जो मिनट है वो आप लोगों को दिया जाएगा। अगर बात करते हैं इसकी बेस्ट बुक आप लोगों को कौन सी लेनी चाहिए, तो यहाँ पर ये बुक है तर्कशक्ति परीक्षण करके देख पा रहे होगे आप, ठीक है। यहाँ पर अ मॉडर्न अप्रोच टू, ठीक है, verbal and non verbal reasoning करके ये बुक आती है और ये भी जो है doctor R S Agarwal publication की बुक है, जो कि काफ़ी बेस्ट बुक है SSC MTS के एग्ज़ाम के लिए। अब यहाँ पर देखेंगे तो ये हिंदी मीडियम वालों के लिए बुक रहने वाली है, ठीक है। यहाँ पर सारी चीज़ें मैं हिंदी मीडियम वालों के लिए बता रहा हूँ। इंग्लिश मीडियम वाले अगर आप हैं तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा, मैं उन आ, मतलब इंग्लिश मीडियम वालों के लिए भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। ये सारी चीज़ें आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो ये बुक हिंदी संस्करण की रहने वाली है और आप लोगों के SSC MTS exam के लिए बेस्ट बुक है अगर आप रीजनिंग की बात करें तो, ठीक है। बाकी ऑल इन वन बुक अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आप लोगों को अलग से एक वीडियो दे दूंगा कि ऑल इन वन बुक कौन सी रहने वाली है कि आप लोग उस एग्ज़ाम को जो क्रैक है वो कर पाएंगे, ठीक है। अब बात करते हैं अगली बुक की जो कि रहने वाली है जनरल अवेयरनेस की, ठीक है। ये सब्जेक्ट आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इस पर ज़्यादा फोकस आपको करना होगा क्योंकि जनरल अवेयरनेस और जो इंग्लिश वाला पोर्शन है इसी से आप लोगों की जो फाइनल मेरिट लिस्ट है वो बनने वाली है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर हम बात करते हैं जनरल अवेयरनेस की तो यहाँ पर आप लोगों को 25 क्वेश्चन पूछे जाने हैं जिसके लिए 75 नंबर यहाँ पर दिए जाएंगे। तो जनरल अवेयरनेस के लिए यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि प्रश्नोत्तर मल्लिका करके ये वस्तुनिष्ठ सामान्य ज्ञान बुक है, इसमें चौदह हज़ार प्लस प्रश्नों का जो है अध्ययनवार समावेश किया गया है। तो आप लोगों के रिविज़न के लिए कहे या फिर प्रिपरेशन के लिए कहे, जो आप लोगों की सामान्य विज्ञान वाला टॉपिक है इसके लिए ये बुक रहने वाली है। यहाँ पर आप देख पा रहे होगे कुछ इस तरीके की बुक यहाँ पर दी हुई है और ये आप लोगों को जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। इस बुक को आप जनरल अवेयरनेस के लिए ले लीजिएगा, ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प आप लोगों को करने वाली है। इसके साथ अगर आप इसको आप नहीं लेना चाहते तो आप लूसेंट को ले सकते हैं। लूसेंट भी जो है इसके लिए बेस्ट बुक है, क्योंकि लूसेंट आप जानते होंगे काफ़ी सारे स्टूडेंट लूसेंट का यूज़ करते हैं जीके जीएस के लिए, तो वो भी बेस्ट है। लेकिन अगर आप उसके साथ प्रश्न उत्तर अगर देखते हैं या फिर आप जो आप लोगों के प्रश्न उत्तरी वाला अगर आप बुक देखते हैं तो ये आप लोगों के लिए बेस्ट बुक रहने वाली है। अब बात करते हैं आप लोगों की इंग्लिश के लिए कौन सी बुक रहेगी। इंग्लिश के लिए भी आप लोगों को बेस्ट बुक देखना होगा और उसके लिए ये बुक रहने वाली है world power made easy by, ठीक है, नॉर्मन लेविस की ये बुक है, इनके द्वारा लिखित बुक है और ये काफ़ी बेस्ट बुक है SSC MTS के एग्ज़ाम या फिर एसएससी के अदर एग्ज़ाम जिसमें इंग्लिश पूछी जाती है, है ना। आप लोग जानते हैं इसमें भी आप लोगों को 25 क्वेश्चन आने वाले हैं और इसके लिए 75 नंबर यहाँ पर रहेंगे। लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पर आप लोगों को मेरिट जो है वो इसी आधार पर बनेगी जो कि आपके इंग्लिश के नंबर जुड़ेंगे और आप लोगों के जी के जी एस के नंबर जुड़ेंगे, ठीक है। तो इंग्लिश और जीके जीएस के लिए ही आप लोगों को ज़्यादा मेहनत करनी है, ठीक है। एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कैसे करना है, अगर आपको इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करिएगा। कैसे स्ट्रेटेजी से आप तैयारी कर सकते हैं, पहली बार में एग्ज़ाम कैसे पास कर सकते हैं, इसके ऊपर आप लोगों को मैं फुल डिटेल वीडियो दे दूंगा अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करते हैं। तो ये बुक थी, मैंने आप लोगों को सारी बुक्स बता दी।